एग्जाम के मात्र और मात्र 10 दिन ही बचे हैं। इन 10 दिनों को मैं आप सभी के बहुत शानदार बनाने जा रहा हूं और 10 दिनों में आप सभी का कंप्लीट रिवीजन कराने जा रहा हूं, संपूर्ण रिवीजन कराने जा रहा हूं। 10 दिनों में संपूर्ण रिवीजन, महा रिवीजन सीरीज आप सभी के साथ लेकर के आ रहा हूं और यह समझ लीजिए कि आपकी तैयारी को बूस्ट कर देगी। आप कैसे बूस्ट करेगी ध्यान से समझिएगा। यहां पे मैंने एक एक दिन को एक फोकस्ड सब्जेक्ट के तौर पे रखा है। मान लीजिए कल से हम स्टार्ट कर रहे हैं, कल से पूरा का पूरा दिन एक सब्जेक्ट को लेकर फोकस करेंगे, उसका अगला दिन फिर एक सब्जेक्ट को लेकर फोकस करेंगे, उसका अगला दिन फिर अगले सब्जेक्ट को लेकर फोकस करेंगे। इस तरीके से 10 दिनों में हम एक एक सब्जेक्ट लेकर चलेंगे, एक दिन में एक सब्जेक्ट। उसको लेकर मैं आप सभी को रिसोर्स बताऊंगा कि आप कहां से पढ़ेंगे। आपको मैं खुद का भी वीडियो लेक्चर दूंगा और साथ में उस वीडियो लेक्चर को कैसे आपको पढ़ना है, आपके सेल्फ नोट्स भी होंगे, घटना चक्र से भी रिवीजन कर रहे होंगे बहुत सारे बच्चे आप में से। घटना चक्र सबको पढ़नी चाहिए यदि आप यूपी पीसीएस एग्जाम दे रहे हैं या फिर IAS या कोई भी स्टेट पीसीएस एग्जाम दे रहे हैं, सभी लोग घटना चक्र से परिचित होंगे। तो घटना चक्र को उसके साथ कैसे जोड़ना है यह चीज भी मैं बताऊंगा। या सेल्फ नोट्स भी बनाए होंगे आपने संस्थान से क्लासेस किए ऑनलाइन बैच से, तो उसके नोट्स भी आपके पास होंगे, उनको भी लेकर के बैठेंगे। बस आपको एक कमिटमेंट देना है, जो एग्जाम देने जा रहे हैं, बस मुझे इतना कमिटमेंट दे दें कि अब आप मुझे 10 से 12 घंटे दोगे पर डे का। 10 से 12 घंटे चाहिए मुझे आपके, 10 से 12 घंटे पर डे के चाहिए। मैं आप सभी का सामान्य अध्ययन बहुत तेजी से, बहुत शानदार तरीके से कंप्लीट करा दूंगा। मतलब ऐसे नहीं, मतलब ये आप देख पाओगे 12 घंटे का कमिटमेंट दो, 12 घंटे में आप देखना एक चमत्कार होगा आप सभी के साथ, आपका एक सब्जेक्ट कंप्लीट हो जाएगा मेरे साथ। और साथ में हम लाइव सेशन भी रखेंगे। शाम को जो हमारा ये सेशन हो रहा है ब्रह्मास्त्र सीरीज का एग्जाम इंडिया में, उसी सब्जेक्ट को फोकस सब्जेक्ट रखेंगे। समझिएगा पूरी बात मैं क्या कहने जा रहा हूं आप लोगों के लिए, कितनी मेहनत करने जा रहा हूं। आगामी 10 दिनों में हम एक घंटे के अंदर अंदर यहां पर और पूरे दिन जो मैं आपको टास्क दूंगा उस सब्जेक्ट का, उसको पढ़ करके और शाम को ब्रह्मास्त्र सीरीज के इस कार्यक्रम पर महारिवीजन के तौर पे आपका पूरा का पूरा कंटेंट आप सभी के लिए लाइव यहां पर मैं करवाने जा रहा हूं। ठीक है, अब देखिए इसको लेकर क्या मेरी पूरी की पूरी प्लानिंग है, क्या मेरी पूरी योजना है, बस आपको ध्यान से समझना है। जीएस भी होगा, करंट अफेयर्स भी होगा, दोनों को बिल्कुल छोड़ेंगे नहीं, बिल्कुल जबरदस्त तरीके से करेंगे, कुछ भी छोड़ के नहीं जाएंगे और बहुत अच्छे से करेंगे। ठीक है, अब देखिए इसको लेकर क्या क्या हम चाह रहे हैं। सबसे पहली बात देखिए, हमारे पास 10 दिन है, दस दिनों में आपकी पावर आप लोग जानोगे कि आप दस दिन में कितना पढ़ सकते हो, जितना आप साल भर में नहीं पढ़े इस दस दिन में पढ़ लोगे। दस दिन में मैं आप लोगों के दिमाग को पूरी तरीके से रिस्ट्रक्चर्ड करा दूँगा। यही काम हम आगे चल के ias में भी करेंगे, बिल्कुल भी परेशान मत होइए। ias में भी हम यही काम करेंगे, ias में भी यही काम करेंगे। और जो आपका स्टेट पीसीएस एग्जाम आएगा, bpsc, mppsc, cgpsc, जब भी आपका एग्जाम होगा, मैं ब्रह्मास्त्र सीरीज के स्पेशल एडिशन के तौर पे इसे लेकर के आऊँगा, महा रिवीजन सीरीज, ठीक है। तो ये यूपी पीसीएस एग्जाम और जो लोग ias दे रहे हैं अभी 28 मई वाला, 14 मई को यूपी पीसीएस है, 28 मई को यूपी ias का और mppsc का एग्जाम है। आप सबके लिए ये सेशन इंपॉर्टेंट रहेगा। आप शाम के ब्रह्मास्त्र सीरीज के सेशन में जुड़िएगा। जो मैं टारगेट दूँगा यूपी वाले वो टारगेट को कंप्लीट करेंगे हर हालत में। अभी यूपी वालों का टारगेट चल रहा है, ias वालों के लिए भी टारगेट अलग से आएगा। अभी उसके लिए लास्ट के 28 मई को एग्जाम है, यूपी का एग्जाम हो जाने दीजिए, उसके तुरंत बाद से मैं ias का टारगेट चालू कर दूँगा, ठीक है। ias का टारगेट और ias के लिए काम करना चालू कर देंगे। तो बस एक संकल्प, एक प्रण, एक दृढ़ संकल्प, एक मेहनत, एक तपस्या, एक लगन ही आपको एग्जाम में सफल कराएगी। और मेरा एक प्रयास है, मैं चाहता हूँ कि आप में से आप सभी सफल बने। इसके लिए जितनी मेहनत मुझे करनी पड़ेगी मैं करूँगा। अब इसमें देखिए करेंगे क्या हम। सबसे पहले 10 दिन बचे हैं, अब इस 10 दिनों में तपना है हमें, 10 दिनों में शानदार जबरदस्त मेहनत करनी है। इतनी मेहनत करेंगे, इतनी मेहनत करेंगे, पसीना उल्टा बहना चाहिए, इतनी मेहनत करेंगे। अब 10 दिनों में कुछ छोड़ेंगे नहीं, इतना पढ़ने वाले हैं हम लोग। 10 दिनों में इतना पढ़ने वाले हैं कि आपको आनंद आ जाएगा, ठीक है। शायद आपने कभी इतना नहीं पढ़ा होगा, आज मेरे साथ आप बहुत कुछ पढ़ना शुरू करोगे, ठीक है। तो 10 दिनों में आपको संपूर्ण रिवीजन होने वाला है। जीएस के लगभग लगभग जो प्री में आने वाले सब्जेक्ट हैं वो आपके होने वाले हैं, ठीक है। अब ये टारगेट है आपका UP PCS exam, exam date है आपकी 14 मई की। ये मान के चलिए एग्जाम आपका इसी तिथि को होगा। बहुत सारे लोग कह रहे थे कि नगर निकायों के चुनाव है, उसके कारण से कोई बाधा पड़ सकती है। कोई बाधा नहीं पड़ेगी, नगर निकाय चुनाव हो चाहे कोई भी चुनाव हो, 13 मई को शायद जनगण आपकी मतगणना हो जाएगी, फिर 14 मई को आपका एग्जाम होगा। तो आप अभी यही डेट मान के चलिए, इसी डेट को लेकर के हम काम करने जा रहे हैं। तो 10 दिनों में संपूर्ण रिवीजन करेंगे। UP पीसीएस Prelims एग्जाम 2023 को ध्यान में रख करके पूरा का पूरा कार्य योजना है। अब देखो इसके तहत हम करेंगे क्या, देखो डेली को एक एक दिन लेंगे, day one, day two, day three, day four, day five, day six. हमारे पास टोटल जो है, हम ये पूरा का पूरा 10 दिनों का प्रोग्राम है, तो एक एक दिन में पर डे के हिसाब से एक सब्जेक्ट को लेकर के चलेंगे और पूरा का पूरा उसी सब्जेक्ट पे कंप्लीट डेडिकेशन रखेंगे।
उसी सब्जेक्ट पर कंप्लीट डेडिकेशन, सुबह से लेकर शाम तक पढ़ना भाई। अपना मोबाइल का डेटा रिचार्ज कर लेना, दिमाग में बैठा के रखना, डेटा रिचार्ज कर लेना। ये ना रहे कि भाई मोबाइल पे डेटा नहीं है, ये सर ये खत्म हो गया वो खत्म हो गया, कुछ फायदा नहीं होगा। डेटा तो रखना पड़ेगा, ऑनलाइन पढ़ रहे हैं तो फिर आप लोग को डेटा रखना पड़ेगा। अब इसमें क्या होगा, जैसे मान लीजिए डे वन है, इसमें एक सब्जेक्ट को हम पूरा का पूरा दिन देंगे, एक सिंगल सब्जेक्ट को, और ये वो सब्जेक्ट होंगे जो एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट हैं, ठीक है। तो उस सब्जेक्ट को लेकर मैं आपको कुछ टास्क दूंगा पूरे दिन के लिए, कुछ टास्क दूंगा। टास्क क्या-क्या आपके होंगे? सबसे पहला टास्क आपका उस सब्जेक्ट को लेकर के आपको एक वीडियो दूंगा, मैं एक वीडियो दूंगा, ठीक है। वो वीडियो आप सभी ने जरूर देखा होगा, जैसे इंटायर वीडियो है मेरा, जैसे प्राचीन भारत है, मध्यकालीन है, आधुनिक भारत। अब उस वीडियो के साथ साथ आपने उसी सब्जेक्ट की घटना चक्र भी ले लेनी है, घटना चक्र भी। देखो वीडियो जब आप चलाएंगे तो वीडियो चलाने के साथ साथ आप घटना चक्र को भी उसी सब्जेक्ट को ओपन कर लीजिए। जैसे मान लीजिए मैं प्राचीन भारत का इतिहास देकर के जा रहा हूं, तो प्राचीन भारत के इतिहास का जो इतिहास वाला घटना चक्र है उसको भी ओपन कर लीजिए साथ में, क्योंकि मैं तो एक सीक्वेंस से पढ़ाऊंगा ना आपको। घटना चक्र के साथ साथ अपने सेल्फ नोट्स भी ले लीजिए। सेल्फ नोट्स आपने बनाए होंगे, सिनॉप्सिस बनाए होंगे, बस इनफ है, ये तीन चीजें, ठीक है, एक दिन में। और शाम को हम लाइव सेशन रखेंगे। लाइव सेशन आपका कहां होगा? एग्जाम इंडिया के यूट्यूब चैनल पे ब्रह्मास्त्र सीरीज आठ बजे जो आपकी होती है, ये उसी सब्जेक्ट से जुड़ी होगी। किस सब्जेक्ट से? उसी सब्जेक्ट से जो सब्जेक्ट हम रखेंगे। जैसे डे वन में एक सब्जेक्ट रखेंगे तो एक वीडियो लेक्चर दूंगा, ठीक है। उस वीडियो लेक्चर का को ही आपको साथ में क्या करना है, घटना चक्र भी साथ में रखनी है, ताकि आपको जो टॉपिक में पढ़ाता जाऊं थोड़ा फास्ट फास्ट आप देखते चले जाओ, है ना। देखो अब यहां पे क्विक रिवीजन करना है, महा रिवीजन करना है, और देखिए बहुत एनर्जेटिक रहेंगे सुबह से शाम तक। पढ़ो तो सही आप इस तरीके से, पढ़ो तो सही, आप देखिएगा, मतलब आप सोच नहीं सकते कि हम नेक्स्ट लेवल चीजों को लेकर के जा रहे हैं, नेक्स्ट लेवल मेहनत करने जा रहे हैं। तो यदि नेक्स्ट लेवल करने जा रहे हैं किसी चीज को तो आपको उतना ही आनंद आएगा। तो वीडियो लेक्चर देखेंगे आप, वीडियो लेक्चर देने के बाद फिर क्या होगा, घटना चक्र भी साथ में रखेंगे। जैसे जैसे क्लास चलेगी वैसे वैसे घटना चक्र भी आपका पलटता जाएगा और तेजी तेजी आप एमसीक्यू देखते जाइए, है ना। आपने ऑलरेडी पढ़ भी रखी होगी तो आपको टाइम नहीं लगेगा। जो लोग पहली बार पढ़ रहे हैं, फर्स्ट टाइम, कि भैया नोटिफिकेशन आया था, फॉर्म भर दिया था, ध्यान से सुन लो, आप लोगों के लिए भी है। और जो लोग मल्टीपल अटेम्प्ट दे चुके हैं, आज तक सक्सेस नहीं मिली है, कभी प्री रुक जाता है, कभी मेंस, किसी का प्री होता ही नहीं है, आप लोग भी ध्यान से सुन लो। एक दिन में मैं आपके साथ काम करूंगा, लेकिन मुझे वादा करना पड़ेगा कि अब आपको पढ़ाई आपको देखनी है ना, दस से बारह घंटे कैसे होती है, बारह घंटे कम से कम चाहिए आपसे, और बारह घंटे आप करके देखो, करके देखो बारह घंटे, जितना आपको बता दूँ। बीच में एक रेस्ट भी दूँगा, लेकिन वो अभी नहीं, अभी अभी रेस्ट के बारे में सोचना नहीं है। अभी सिर्फ़ पढ़ना है, सिर्फ़ पढ़ना है, सिर्फ़ पढ़ना है, बस इतना दिमाग में बैठा के रखना है। सोते, जागते, उठते, बैठते, नहाते, धोते, खाते, पीते, सिर्फ़ पढ़ना है। दिमाग में एक धुन सवार होनी चाहिए पढ़ाई की, और वो एक एक दिन एक एक सब्जेक्ट को हम देंगे टारगेट। बहुत बड़ा टास्क है, लेकिन आप दिमाग की पावर देखना इस टाइम पे कैसे होगा। तो वीडियो में मैं आपको 10 से 12 घंटे का 10 घंटे का मान लीजिए वीडियो देता हूँ। अब 10 घंटे के वीडियो के साथ घटना चक्र भी खोल के रखनी है। सबके पास घटना चक्र होंगी? होंगी घटना चक्र। ये है, ये किताब बता रहा हूँ मैं आपको, ये वाली। अब ये बहुत मोटी है, देखते जाओ कैसे कमाल होता है। इसको भी साथ में वीडियो चलेगा और साथ में बुक चलेगी। इसमें आपको ये डिटेल वाली चीज़ें नहीं पढ़नी है, केवल आपको मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन देखने हैं बस, उससे जुड़े हुए। वहाँ पे लेक्चर में मैं डिटेल में बता रहा हूँ, यदि मैं बता रहा हूँ तो फिर क्या दिक्कत है, वो तो बहुत आसानी से आपको चीज़ें याद हो जाएँगी। और यदि सेल्फ नोट्स बना रखे हैं तो उसी टॉपिक के सेल्फ नोट्स भी साथ साथ देखते हुए चलना है, मुझे सुनना है बस उस पूरी अवधि में। बड़ा टास्क है, बहुत डेडिकेशन चाहिए, बहुत डिसिप्लिन चाहिए, सिटिंग कैपेसिटी आपकी अच्छी होनी चाहिए। लाइब्रेरी में हो तो लाइब्रेरी में पढ़ो, घर में हो तो घर पढ़ो, पर पढ़ो पूरे दिन, पूरे दिन का एक पागलपन आपका होगा। तो ये तीन टास्क आपको करना है। एक तो मेरा वीडियो, दूसरा एक घटना चक्र उसी टॉपिक की, जो सब्जेक्ट बताऊँगा उसी सब्जेक्ट को आपको घटना चक्र पढ़ना है, और खुद के यदि नोट्स हैं उससे जुड़े हुए तो खुद के नोट्स पे काम करना है। इसके बाद सेम डे पे हम लाइव सेशन आएँगे आठ बजे शाम को ब्रह्मास्त्र सीरीज़ में, उसी सब्जेक्ट से जुड़े हुए टॉपिक्स पे मैं चर्चा करूँगा। उससे जुड़े हुए मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन हो सकते हैं, एमसीक्यू हो सकते हैं, ठीक है। मैं एमसीक्यू हल करना आपको सिखाऊँगा कि प्रीलिम्स में कैसे जाके एग्ज़ाम हॉल पे आप हल करोगे, ठीक है। तो यहाँ पे हम मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन भी आपके उठा लेंगे। अब बताओ, यदि इतना काम हम कर लें सब्जेक्ट वाइज सब्जेक्ट, अब देखो कर पाना बहुत बड़ी बात है, यह है तो बहुत अच्छा काम। अब एक साथ एक सब्जेक्ट कंप्लीट करना बड़ा टास्क है, बिग टास्क है, पर कर सकते हैं, हम कर सकते हैं। मैं आपके साथ हूँ, मैं करवाऊँगा आपको, बस मेरी बात मानते हुए चलना है। यदि आप मानते चले गए सुपर डुपर चीजें होंगी, आप मान सकते हैं। आप देखेंगे एक बड़ा चेंज, बिग चेंज आप अपने लाइफ में ले आओगे। बस अब पढ़ाई का ड्यूरेशन बढ़ाना पड़ेगा। जो बात छह सात घंटे में चल रही थी उसे बारह से पंद्रह घंटे में कन्वर्ट करना होगा। बारह घंटे मिनिमम, उससे ज्यादा भी टाइम लग सकता है, पर जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं। बस ये दिमाग में बैठा के रखना है, जब तक इसको पूरा कंप्लीट नहीं करेंगे तब तक कुछ भी फायदा नहीं होगा। तो आठ बजे मैं आपको सेम सब्जेक्ट से मिलूँगा। तो डे बाय डे ये पूरा का पूरा दस दिनों तक कार्यक्रम चलेगा। दस दिन का मतलब क्या है, अब देखो आज एक मई है, आज तो टाइम चला गया, कल से स्टार्ट करेंगे दो मई, फिर तीन मई, फिर चार मई, पांच, छह, सात, आठ, ठीक है, आठ के बाद नौ, दस, ग्यारह, बारह, बारह तक मैं करवाऊंगा जो कुछ भी करवाऊंगा आपका, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस, एक दिन एक्स्ट्रा लेकर चल रहा हूं, तो दस दिन का कार्यक्रम है आपका। बारह के बाद तेरह को आपको कुछ नहीं करना, अपने सेंटर पहुंचना है, चौदह को आपको एग्जाम देना है, बस। तो बारह तक की तपस्या है, बारह तक की मेहनत है, बारह तक का जो है जुनून है, बारह तक का जोश है, और इस जोश और जुनून को जाया नहीं जाने देते हैं। मेहनत है, मेहनत करते हैं, देखते हैं क्या होता है, है ना, देखते हैं क्या होता है, जो होगा सो देखा जाएगा। बस करना है, जितना बताऊं उतना करना है। एक बार करके देख लो, फिर देख लो। यूपी पीसीएस देने जाओगे, एग्जाम हलवा लगेगा, थोड़ा सा इस समय मेहनत ज्यादा करनी पड़ेगी, बस इतनी सी बात है, ठीक है। तो ये आप सभी के लिए पूरा का पूरा प्रोग्राम मेरे द्वारा लाया गया है और ये अपने आप में बहुत कारगर आप लोगों के लिए साबित होगा। मेरे लिए भी एक बड़ा मेहनत है, बड़ा टास्क है, बड़ा परिश्रम है, बट जो जो आपको बताऊं वो आपको करना है, बस इतना दिमाग बैठा लेना है। कार्यक्रम आज से आपको टारगेट दूंगा, आज पहले दिन का टारगेट होगा, कल सुबह से लग जाना है, कल सुबह से लगना है। बस मेरी करंट अफेयर्स की लाइव क्लास करनी है सुबह सुबह साढ़े पांच बजे वाली, जल्दी उठो और पूरे दिन के लिए लग जाओ। करंट अफेयर्स सुबह आ जाना, साढ़े पांच बजे वाली क्लास करना है। उसमें भी कोशिश यही करूंगा कि आप लोगों को टारगेट एक बार रिकाइव करा दूं, पूरे दिन के लिए रेडी कर दूं, और इसके बाद फुल डे फोन को मैं वीडियो ओपन करो, घटना चक्र साथ में लो, सेल्फ नोट साथ में लो और पढ़ना चालू कर दो। शाम को आठ बजे मिलते हैं, उससे जुड़े हुए एमसीक्यू हल करते हैं, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, वो सब पढ़ चुके होंगे। मैं ज्यादा नहीं, एक एक टॉपिक से एक दो एक दो एक दो एक दो करके ज्यादा से ज्यादा दस बीस पच्चीस में आपका करा दूंगा काम, हल करना सिखा दूंगा, तो एक कॉन्फिडेंस आएगा, कॉन्फिडेंस बूस्ट होगा आपका, ठीक है। ये तो रहा मेरा प्रयास। जो जा रहे हैं 2024 में, अ, 2023 वाला एग्जाम देने, आप सभी के लिए एक जबरदस्त मेहनत, शानदार मेहनत, पूरा एक तरीके से आप सोचिए कि पूरा जो होगा देखा जाएगा, बस एक बार बस मेहनत करनी है, करने दो। करंट अफेयर्स में मास्टर वीडियो आपको लूं-, दूंगा मैं, ठीक है। करंट अफेयर्स में लास्ट में टारगेट में मास्टर वीडियो भी दूंगा और एक इंटायर वीडियो भी करंट का आएगा, वो भी आपको अवेलेबल हो जाएगा, वो जल्दी अभी अवेलेबल करा देंगे। बस बहुत कुछ हो जाएगा आपके लाइफ में, एक बिग और मेगा चेंज हो जाएगा, बहुत बड़ा परिवर्तन आएगा, ठीक है। करंट अफेयर्स की मैगजीन है जो भी आपकी हो, उसको थोड़ा थोड़ा करके पढ़ते जाना, खत्म करते जाना। वैसे सुबह मैं करंट अफेयर्स का सेशन लेकर चल रहा हूं, उसमें आपका करंट अफेयर्स में लगभग अभी काफी सारे सेशन हो गए। जो लोग रेगुलर हैं, जो लोग कंटिन्यूअस हैं, मैं वादा करता हूं आप एग्जाम हॉल पे देखना कैसे क्वेश्चन आपके वहां पर दिखने वाले हैं, ठीक है। तो ओवरऑल एक बड़े, अ, जो है कार्यक्रम के तहत ये कार्य करने जा रहे हैं दस दिनों के लिए। तो महा रिवीजन सीरीज के लिए यूपी पीसीएस एग्जाम वाले बच्चे सारे तैयार हो जाएं। आप लोगों से बस इतना सा आग्रह है कि इस सेशन को सब तक पहुंचा देना। वो बच्चे जो पैसे के कारण से, किसी भी कारण से अभी भी बहुत किन्हीं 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 का लगभग तीस तीस साल हो चुके हैं, मतलब तीस साल की एज हो चुकी है, इकतीस, बत्तीस, पैंतीस, सैंतीस साल के जो मेरे दोस्त हैं, आप सभी के लिए मैं कह रहा हूं, एक बार आप इसको एक बार करके देखिए, आपको सच में बड़ा परिवर्तन दिखेगा। एक दिन में आप बहुत बड़ा कार्य योजना कर पाएंगे। तो सभी के लिए है और ज्यादा लोगों तक पहुंचाने का प्रयास करिए ताकि मेरी मेहनत सफल हो जाए। जो मैं आप लोगों को देने जा रहा हूं उस पर काम हम ज्यादा बेहतर से कर पाए। मैं अब आपको एक भी दिन का गैप नहीं लूंगा। नो सैटरडे नो संडे, हर दिन स्टडी डे होगा, हर दिन स्टडी डे। एग्जाम के टाइम पे ऐसे ही लगना पड़ता है, युद्ध स्तर पर तैयारी होगी हमारी, युद्ध स्तर पर, ठीक है। तो मैं आप सभी के साथ हूं, हमेशा आपके साथ रहूंगा, हमेशा आपके लिए मेहनत करूंगा, हमेशा आपके लिए परिश्रम करूंगा, बस आप मेरे साथ मत छोड़िएगा, ठीक है। आप सभी को मेरा साथ नहीं छोड़ना है, ठीक है। तो ये आप सभी के लिए महारिवीजन श्रृंखला है, ठीक है। चलिए।